अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे Mumbai Special Vada Pav की रेसिपी। बहुत ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होगा। साथ ही इसकी ग्रीन चटनी बनाएँगे और पाव मसाला भी हम बनाकर तैयार करेंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं टेस्टी सा Vada pav. तो सबसे पहले हमने यहाँ पर 500 ग्राम आलू लिए थे और आलू को हमने अच्छे से वॉश कर कर बॉईल कर लिया था और बॉईल करके हमने दो घंटे के लिए फ्रीज़ में रख दिया था, जिससे आलू अच्छे से ठंडे हो गए हैं और हमारे बड़े जो हैं बहुत अच्छे से बनकर तैयार होंगे। तो अब आलू को हमने छील लेना है और अच्छे से आलू को मैश कर लेना है। आप चाहे तो इसको ग्रेटर से ग्रेट भी कर सकते हैं। बस ये है कि आलू में जो है बिल्कुल भी लम्स वगैरह गुड़ी बिल्कुल भी ना हो। अगर गुड़ी होगी तो बड़े अच्छे से बन नहीं पाएँगे। तो यहाँ पर हमने आलू को अच्छे से मैश कर लिया है और यहाँ देखिए आलू के अंदर बिल्कुल भी गुड़ी वगैरह कुछ भी नहीं है। तो इसी तरह से अच्छे से मैश करना है। अब हम आलू का मसाला तैयार करेंगे। तो जिसके लिए यहाँ पर एक पैन लेना है। एक पैन में हम ऐड करेंगे सरसों का तेल, साथ ही ऐड करेंगे इसमें वन टीस्पून ज़ीरा, वन टीस्पून ऐड करेंगे राई दाना, साथ ही साथ साथ यहाँ पर ऐड करेंगे हम कड़ी पत्ता। तो यहाँ पर हमने फ्रेश कड़ी पत्ता ऐड कर दिया है। सारे मसाले अच्छे से चटक जाएँगे तो हम मैश किए हुए आलू ऐड करेंगे जो कि हमने मैश कर कर रख लिए थे। तो मसाला अच्छे से भुन गया है। अब यहाँ पर ऐड कर देंगे आलू जो कि हमने पहले ही मैश कर कर रखे थे। तो आलू को हम दो से तीन minute medium to low flame पर अच्छे से खड़े मसालों के साथ पकाएँगे और फिर इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले हमें आलू को अच्छे से मिला देना है मसालों के साथ ही। तो यहाँ पर तीन से चार मिनट अच्छे से इसी तरह से हम पकाएँगे मीडियम फ्लेम पर। गैस का फ्लेम हमने इस टाइम मीडियम किया हुआ है। अब यहाँ पर ऐड करेंगे एक छोटी चमची के करीब ऐड करेंगे हल्दी, साथ ही एक छोटी चमची के करीब ऐड करेंगे लाल मिर्च। नमक यहाँ पर हम टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करेंगे। सभी मसालों को अच्छे से आलू में मिक्स कर देंगे, जिससे एक मज़ेदार सा Vada pav का जो है बैटर अच्छे सा बनकर तैयार होगा, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होगा। तो यहाँ पर सारे मसाले अच्छे से मिला दिए हैं और देखिए आलू मसाला हमारा बहुत ही परफेक्ट बनकर तैयार हो गया है, बहुत ज़्यादा अच्छा बना है। इसी तरह से आपको भी बिल्कुल लम्स वगैरह नहीं होना चाहिए आलू को मैश करते टाइम, तो आपका मसाला भी इसी तरह से बनकर तैयार होगा। साथ ही यहाँ पर ऐड कर देंगे हरा धनिया। तो हरा धनिया की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा ही रखिएगा क्योंकि हरा धनिया का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है पाव में, Vada pav में। तो सारे मसाले अच्छे से मिक्स हो गए हैं और आलू मसाला हमारा अच्छे से बनकर तैयार हो गया है। अब यहाँ पर गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और आलू मसाला को ठंडा होने के लिए रख देंगे। उसके बाद हम इसके बड़े बनाएँगे। तो यहाँ देखिए अच्छे से हमने वड़ा, वड़े का जो है हमारा बैटर अच्छे से जो है ठंडा हो गया है बिल्कुल। अब हाथों पर लगा लेना है ऑयल और इसके गोल गोल बड़े बनाकर तैयार कर लेंगे। वड़े का साइज़ आप अपनी मर्ज़ी अकॉर्डिंग रख सकते हैं, जितना भी आपको पसंद हो, कम या छोटा।
तो इस तरह से देखिए फ्रेंड्स, हमने छः बड़े बनाकर तैयार किए हैं। आधा किलो आलू में जो है दस से बारह बड़े बनाकर अच्छे से तैयार हो जाएँगे। तो इस टाइम हम छः ही बना रहे हैं, आप अपनी मर्ज़ी अकॉर्डिंग बना सकते हैं। अब इसका बैटर बनाएँगे तो जिसके लिए यहाँ पर एक कप भर कर लेना है बेसन, साथ ही आधे चमचे करीब ऐड करेंगे लाल मिर्च, हाफ़ टी स्पून ऐड करेंगे ज़ीरा, हाफ़ टी स्पून ऐड करेंगे अजवाइन, जो कि डाइजेशन में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होती है, ज़रूर ऐड कीजिएगा। साथ ही एक छोटे चमचे ऐड करेंगे खाने वाला सोडा और नमक यहाँ पर टेस्ट के अकॉर्डिंग ही रखेंगे। अब यहाँ पर थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करेंगे और इसका एक बैटर बना लेंगे। तो आप बेसन को पहले छान लीजिएगा, छानने से बैटर जो है बहुत आसानी से बन जाता है। तो देखिए मैं आपको इसकी कंसिस्टेंसी दिखा रही हूँ। तो इस तरह से हम एक स्पून लेंगे और इस तरह से बैटर लगाएँगे इसके ऊपर। और देखिए यहाँ पर हम जैसे ही उंगली से मार्क करेंगे तो बेसन का बैटर जो है हमारा वहीं का वहीं है, बिल्कुल भी फिसला नहीं है। तो ये बिल्कुल परफेक्ट है, इतना ही कंसिस्टेंसी इसकी होनी चाहिए। तो हमने बैटर रख दिया है दस मिनट के लिए रेस्ट के लिए। अब हम इसकी ग्रीन चटनी बनाएँगे, तो जिसके लिए यहाँ पर हरा धनिया लेना है, साथ ही दस से बारह पुदीने के फ्रेश पत्ते लिए हैं, दस से बारह लहसुन की कली ली है, हाफ टी स्पून ज़ीरा लिया है, आधा चमचा चम्मच ज़ीरा लिया है, साथ ही नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करेंगे, चार से पाँच यहाँ पर हरी मिर्च ऐड करेंगे और इसकी एक चटनी बना लेंगे। बहुत मज़ेदार चटनी बनकर तैयार होती है ये। तो यहाँ पर चटनी भी हमारी बनकर तैयार हो गई है, वड़े भी हमारे अच्छे से ठंडे हो गए थे। तो आप चाहे तो वड़े को फ्रीज में भी रख सकते हैं, उससे भी ये अच्छे से सेट हो जाएँगे। अब बैटर में हम अच्छे से डिप कर देंगे वड़े को और एक साइड पर हमने ऑयल पहले ही मीडियम टू लो फ्लेम पर गर्म होने के लिए रख दिया था। तो इस टाइम मीडियम हॉट ऑयल है हमारा, अच्छे से गैस का फ्लेम मीडियम किया हुआ है और मीडियम फ्लेम पर हम बड़े अच्छे से फ्राई करेंगे, जिससे वड़े के ऊपर जो है अच्छा सा क्रिस्पीपन आ जाएगा और बहुत अच्छे से हमारे बड़े बनकर तैयार होंगे। सारे बड़े हमने यहाँ पर ऐड कर दिए हैं। अब जो है एक साइड ऐसे अच्छे से बड़े हमारे तैयार हो गए हैं। अब दूसरी साइड इसकी चेंज कर देंगे और दोनों साइड से इसी तरह से घुमाते हुए हमें बड़े को अच्छे से फ्राई कर लेना है, जिससे इनके ऊपर एक अच्छा सा कलर आ जाएगा और बहुत ज़्यादा टेस्टी बड़े बनकर तैयार होंगे। तो यहाँ पर बड़े जो है हमारे अच्छे से फ्राई हो गए हैं, बहुत अच्छा सा कलर आ गया है और बहुत ज़्यादा क्रिस्पी हो गए हैं। तो अब हम बड़े को बाहर निकाल लेंगे और बड़े का हम मसाला बनाएँगे। तो जिसके लिए हमने मसाला बना लेना है, तो बड़े सारे बाहर निकाल लेने हैं। अब जो हमारा बेसन का बचा हुआ बैटर रह गया था उसका हम मसाला बनाएँगे। तो इस तरह से छलनीदार कोई भी चम्मच ले लीजिएगा और इस तरह से बैटर ऐड कर दीजिएगा इसके ऊपर, जिससे मसाला बनाएँगे हम। तो इस तरह से हमने जो है सारा बैटर इस पर ऐड कर दिया है। और अब जो बेसन का, का जो हमने बैटर ऐड किया है, ये बूंदी सी बनकर तैयार हो गई है। आप चाहे तो चम्मच वगैरह से भी इसको डाल सकते हैं। तो ये अच्छे से तैयार हो गई है, क्रिस्पी हो गई है। अब हम मिक्सी जार में सिर्फ़ एक ही राउंड लगाएँगे। एक राउंड लगा हरी मिर्च को फ्राई करेंगे, जिसके लिए हमने एक अच्छे से हरी मिर्च में कट लगा लिया है और हरी मिर्च को हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे, जिससे हरी मिर्च के ऊपर क्रिस्पीपन आ जाएगा और बहुत अच्छे से क्रिस्पी हमारी हरी मिर्च बनकर तैयार हो जाएगी। अब हम यहाँ पर पाव को सेक लेंगे, जिसके लिए हमने एक पैन के ऊपर बटर लगा लिया था और अच्छे से जो है पाव को हम सेक कर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर पाव भी हमारे अच्छे से सिक कर तैयार हो गए हैं, वड़े भी बनकर तैयार हो गए हैं। तो अब इसका मसाला बनाएँगे। तो यहाँ पाव को बाहर निकाल लेंगे और इसका मसाला बनाएँगे। तो मसाला बनाने के लिए यहाँ पर हमने अच्छे से इसको दरदरा कर लिया था। आप चाहे तो इसको हाथ से भी अच्छे से फोड़ लीजिएगा, जिससे दरदरा हो जाएगा। अब इसमें ऐड कर देंगे लाल मिर्च। आप चाहे तो यहाँ पर चाट मसाला का भी यूज़ कर सकते हैं। अब जो है हमने मसाला भी तैयार कर लिया है। अब इस तरह से हम पाव के ऊपर कट लगाएँगे। पाव के हमें तीन साइड को काटना है, एक साइड को हमें रहने देना है। तो इस तरह से हमने तीन साइड काट ली है और एक साइड से हमने पाव को ऐसे ही छोड़ दिया है। तो इसके ऊपर लगाएँगे हरी चटनी जो कि हमने बनाकर रख ली थी। तो यहाँ पर हरी चटनी आप अपनी मर्ज़ी अकॉर्डिंग लगा सकते हैं, कम या ज़्यादा जितना भी आपको पसंद हो। तो हरी मिर्च चटनी लगा दी है। अब इसके एक साइड पर लगाएँगे हम मसाला जो कि हमने पाव का मसाला बनाकर तैयार किया था। तो यहाँ पर मसाला ऐड कर देंगे मर्ज़ी अकॉर्डिंग जितने भी आपको पसंद हो। और अब इसके ऊपर रखेंगे हम पाव और हरी मिर्च जो कि हमने फ्राई की थी। और अब इसके ऊपर रखेंगे हम वड़े जो कि हमने बनाकर रखे थे, क्रिस्पी क्रिस्पी वड़े बनकर तैयार हुए थे। तो वड़ा रख देंगे, हरी मिर्च लगाएँगे और लीजिए हमारा Vada pav बनकर तैयार हो गया है। Mumbai Special Vada pav बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा। रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए अपनी फैमिली फ्रेंड्स के साथ। और एक बार आप ये मज़ेदार सा Vada pav बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट कीजिएगा, आपके कमेंट से बहुत सारा प्यार मिलता है। अल्लाह हाफिज़।